और दोस्तों, health online में आपका स्वागत है। दोस्तों, आलू तो आप सभी लोग खाते ही हैं, लेकिन क्या आपको मालूम है आलू से हमें कौन-कौन से लाभ होते हैं, आलू हमारे सेहत के लिए कितना लाभकारी है। चलिए दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं आलू खाने से हमें कौन-कौन से लाभ होते हैं। दोस्तों, आलू दुनिया भर में सबसे ज़्यादा लोकप्रिय और सबसे ज़्यादा प्रयोग होने वाली सब्जी है। आलू पूरी दुनिया में उगाया जाता है, हालांकि इसका मूल स्थान दक्षिण अमेरिका है। बताया जाता है कि भारत में आलू सोलहवीं शताब्दी के आसपास पुर्तगालियों ने लाया था। पौष्टिक तत्वों से भरपूर आलू में स्टार्च होता है। इसमें उच्च जैविक मान वाले प्रोटीन होते हैं। आलू अक्षारित होता है, जो शरीर के अक्षारों की मात्रा बढ़ाने या उसको बराबर रखने में सहायता करता है। आलू का सबसे अधिक महत्वपूर्ण पौष्टिक तत्व विटामिन सी है। आलू खाने से हमें विटामिन सी की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अगर आप आलू से अधिक लाभ चाहते हैं तो इसे छिलका समेत उबालकर या सब्जी के रूप में खा खा सकते हैं। इससे आपको और अधिक लाभ होंगे। चलिए दोस्तों, आ, आपको बताते हैं आलू खाने से हमें कौन-कौन से लाभ होते हैं। नंबर एक दोस्तों, तेज धूप लू से त्वचा झुलसी गई हो तो कच्चे आलू का रस झुलसी त्वचा पर लगाने पर आपकी त्वचा बिल्कुल ठीक हो जाएगी। नंबर दो दोस्तों, आलू का रस निकालकर आंखों के घेरे पर लगाने से आंखों के नीचे का कालापन दूर हो जाएगा। इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। नंबर तीन दोस्तों, चोट लगने पर नीला रंग का निशान पड़ जाता है, उस पर कच्चा आलू पीसकर लगाने से आपको फर्क महसूस होगा। नंबर चार दोस्तों, कच्चे आलू का रस एलर्जी वाले स्थान पर लगाने पर आपको एलर्जी से मुक्ति मिलेगी। नंबर पाँच दोस्तों, आलू या इसके पत्तों का काढ़ा बनाकर पिलाने से पीलिया दूर हो जाता है। नंबर छः दोस्तों, कच्चे आलू का रस पीने से दाद ठीक हो जाते हैं। इसीलिए दोस्तों, हमें आलू ज़रूर खाना चाहिए, यह हमारी सेहत के लिए बहुत ही लाभकारी है। धन्यवाद दोस्तों, अगर हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना और हमारे चैनल health online को सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।